इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Lefra 20 Tablet रूमेटॉइड गठिया और सोराटिक गठिया के इलाज के लिए प्रयोग किया जाता है। यह रोग की प्रगति को धीमा करने में मदद करता है और दर्द, सूजन और लाली से राहत प्रदान करता है। Lefra 20 Tablet का उपयोग खाने के साथ या बिना करें। इसका अधिकतम लाभ प्राप्त करने के लिए आपको इसे नियमित रूप से और प्रत्येक दिन एक ही समय पर लेना चाहिए। अपने चिकित्सक द्वारा बताए अनुसार इसे लेते रहें और बेहतर महसूस होने पर भी खुराक पूरी करें। इस दवा का उपयोग करने से कुछ सामान्य दुष्प्रभाव हो सकते हैं, जैसे कि जी मिचलाना, सिरदर्द, अपच, रैश, डायरिया, लिवर एंजाइम में वृद्धि और श्वसन तंत्र का संक्रमण। अपने चिकित्सक से परामर्श करें यदि इनमें से कोई भी दुष्प्रभाव समय के साथ दूर नहीं होता है या बदतर हो जाता है। आपका डॉक्टर इन लक्षणों को कम करने या रोकने के तरीकों में मदद कर सकता है। यह सुनिश्चित करने के लिए कि दवा आपके लिए सुरक्षित है, इस दवा को लेने से पहले अपने चिकित्सक को बताएं कि क्या आपको अपने हृदय, गुर्दे या यकृत में कोई समस्या है। इसके अलावा अपने डॉक्टर को अन्य सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं। आपका डॉक्टर नियमित रक्त परीक्षण की सिफारिश कर सकता है ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि दवा आपके लीवर को नुकसान नहीं पहुंचा रही है या आपके रक्त की मात्रा को प्रभावित नहीं कर रही है। गर्भवती और स्तनपान कराने वाली माताओं को दवा लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।